Hello friends, welcome back to our gardening channel Pramod Udyan. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसे कि मैं आपको बताया था, इसमें जब मेरे purslane में जब भी फ्लावरिंग आएगा तब मैं इसका ऊपर पूरा वीडियो लेके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए, हमारा purslane में अभी फ्लावरिंग आना शुरू हो गया है। ये तो पिछले दो दिन से फ्लावरिंग कर रहा है। यहाँ पे देखिए, ये कल खिला था और इसमें और भी चार बर्ड खिले बचे हैं खिलने के लिए, और एक नया बर्ड जो बन रहा है। इसी तरह इसमें पहले ही और एक फूल खेल चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी इसका जो ये जो पहला फ्लावरिंग आ रहा है इस वाले जो नया प्लांट का, तो इसमें देखिए कितना बड़ा बड़ा फूल आया है और कितना कलर जो इसका कितना ग्लेज कर रहा है यहाँ पे देखिए। तो इसी तरह और ये एक अभी खिलने वाला है। हमारा यहाँ अभी सिर्फ सात बजे है, फिर भी हमारा यहाँ बहुत ही धूप आ चुका है और इस सारी को अभी मुझे वाटरिंग करना है। फ्रेंड्स, आप सबको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे मेरा जो ये purslane का प्लांट है, यहाँ पे ये मिट्टी मेरा पिछले एक साल का है और इसमें भी मैं यहाँ पे मिट्टी कुछ कुछ भी चेंज नहीं किया हूँ, क्योंकि मैं जब गांव आया था, गांव से आया था तो वहीं पे मिट्टी लाया था और ये वाला प्लांटर सारा तैयार किया था। फिर भी इसमें इतना सुंदर ग्रोथ कैसे हो सकता है फ्रेंड्स। और इसमें मैंने कोई भी फर्टिलाइज़र ऐड नहीं किया हूँ, यानी कि केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं ऐड किया हूँ, सिर्फ ऑर्गेनिक जो हम यहाँ पे जो किचन में वेस्ट निकलता है और प्याज के छिलके यानी ऑनियन का जो पील आता है उसका ऊपर का, उसी से ही हम मैं उसका जो उसको रात भर भिगा देता हूँ और सुबह उसका पानी दे देता हूँ। इसी तरह हफ्ते में एक बार अगर आप इसी तरह जो फ्लावरिंग प्लांट में करेंगे तो वो आपकी फ्लावरिंग को बूस्ट अप करता है और बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग होता है आपके प्लांट में। तो और उसके बाद जो भी मेरे पास जो किचन वेस्ट निकलता है, जो अदर कोई वेजिटेबल्स का फील होता है कुछ इस तरह, तो उसको मैंने एक दो दिन ऐसे ही छोड़ देता हूँ कहीं पे एक पॉलीथीन बैग में बंद करके, तो उसका जो वाटर निकलता है उसी को मैं ये सारे प्लांट में देता हूँ। तो इसीलिए इसका ग्रोथ बहुत ही अच्छा होता है। देखिए इसमें जो मेरा मिलीबग का अटैक हुआ था ये वाला प्लांट है दोनों में, तो मैं वो सारे मेरा जो बड़ा प्लांट मदर प्लांट था उसको हटा के सिर्फ एक एक कटिंग लगाया था और उसके बाद देखिए ये कितना सुंदर ग्रोथ आ गया है। इसमें भी अभी फ्लावरिंग आने वाला है, इसमें बर्ड्स बने हैं और ये अभी एक बार स्टार्ट हो गया तो ये फिर इसी सीजन बहुत ही फ्लावरिंग करेगा। और देखिए इसमें कितना छोटा-छोटा कटिंग्स में भी बहुत बहुत सारे जो शूट्स में बहुत सारे फ्लावरिंग आने का बर्ड्स आ गया है। तो ये वाला टिप आप देख पा रहे होंगे, इसमें फिर से मिलीबग का अटैक हुआ था तो इसको मुझे कट करना पड़ा, इसलिए ये नहीं तो ये भी इतना बड़ा सा था। तो फ्रेंड्स इसी तरह ये आज कुछ छोटा-छोटा इन्फॉर्मेशन था जो आपके purslane प्लांट के लिए ये। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, कमेंट में बताना आपको मेरा ये purslane का फूल कैसा लगा। तो नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और नए वीडियो आने तक जुड़े रहने के लिए बेल बटन पे ज़रूर प्रेस कर लेना। So thanks for watching Pramod Udyan. फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।